मश्कार सभी दर्शकों को बेंगल्स वाला में आप सभी का अर्दिक स्वागत है मेरा नाम है गोरव और आज मैं कुछ आपको ठंडी राकी या लाकी चुड़िये के कुछ लेटेस्ट डिजाइन दिखाऊंगा आईए देखते हैं डिजाइन्स को कि यहां पर मैंने कुछ रख दी है चुड़ी यां पर इस टाइप कि में बेंगल्स आपको आज दिखाने हो लाँ इसके डिजाइन्स यहां पर बहुत सरी वरायटी के मैंने डिजाइन्स यहां पर रख दिए तो सब का एक में आपको ट्योर कराऊंगा सबस्ट करमें यहां पिंग कलर की ये उठी हुई चूड़ी है इसको हम किसी के किसी बेंगल या कड़े के बीच में लगा कि इसको सेट बना सकते हैं पिंग कलर के इसको मैं दिखाता हूं आपको यहां पर मैंने पिंग कलर का वेलवेट का कड़ा लिया है इसको मैं पिंग कलर की चूड़ी के में आपको दिखाता हूँ मला यह मोती और डाइमंड यहां पर लगे हुए हैं जिसमें यह गॉल्डन कलर की चीकू के साथ यहां पर मैंने दो डिजाइन ले लिए याली दोनों डिजाइन में आपको दिखा रहा हूं कड़े की यह लेटेस्ट डिजाइन है इसके लाव अग गॉल्डन मल्टी ब्लू महरून और रेड यह इसके कलर अवेलेबल है यह चूड़ी है निम्बू मिर्ची अली मल्टी कलर इसमें ग्रीन महरून और येलो कलर का कॉंबिनेशन है और दो लाइन की चूड़ी एक तरफ इसमें फिगर लगे हुए है यह बारिक बारिक आप देख पा रहे हैं और इसके पूरा में बोक्स आपको दिखाता हूँ यह पूरा बोक्स यहां पर रखा हुआ है इसका यह चूड़ी का है उसके अलवा अगर कड़े की बात करें तो यह अला कड़ा है एक और नया डिजाइन इसमें आपको 10 कलर मिलेंगे इसको डिजाइन क चूड़ी और पाटले में सेट एकदम अट्रेक्टिव इसी का मल्टी कलर का सेट आप देख पा रहे हैं और एक और तिन लाइन का कड़ा यहां पर डिजाइन दिखा रहा हूँ आपको लेटेस्ट डिजाइन है एकदम सिंपल सोबर मातर 80 रुपे के कड़े हैं दो एक यह मल्टी कलर की चूड़ी मैं आपको दिखा रहा हूँ डिजाइन यह भी कपी अट्रेक्टिव है अबर मैं इसको खूजब वीव आपको दिखा देता हूं इसका खूजब यूट का कि यह अपर लिटेस दिजाइन यहां पर रखी मेरे सेल दिखाए ते यह अले कड़े मैं आपको शोनी किए यह अलें तरहे हैं अपर फिद्धि मैंने आ पको दिखाएती जोडी यह मल्टी प्लेन कलर के खड़े तो यहाँ पर सब तरह की latest designs मैंने यहाँ पर रख रही है सब design का आपको view देख पा रहे है तो आज के वीडियो में मैंने थोड़ा कुछ different बनाने की कोशिश की थी तो सब करेंगे चूलिया जो मेरे पास रखी हुई थी मैंने आपको दिखाई है designs में आपको कौन सी पसंद आ है जरूर बताएगा वीडियो कैसा लगा है जरूर बताएगा और कहां कुछ कमी है तो जरूर बताएगा जिससे कि मैं वीडियो में और improve कर पाऊं मेरे वीडियो में तो आज के लिए इतना ही, मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स पर वाचिंग,